सर आप लाइव हैं।
तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime Tak की कहानी के इस एपिसोड में। आज सैटरडे, शनिवार, तारीख इकतीस अगस्त, महीने का आखिरी दिन, और आज की कहानी रिकॉर्डेड होती है तो आज मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। और इस कहानी की भी फरमाइश बहुत सारे लोगों ने की थी। इस कहानी के साथ दो ख़ास चीज़ें जुड़ी हुई हैं। एक, कहते हैं कि मुंबई तब बॉम्बे हुआ करता था। बॉम्बे का ऑफिशियल, उससे पहले भी हालांकि दो चार कहते हैं कि लोग ENCOUNTER हुआ था, लेकिन रिकॉर्ड पे कहते हैं कि ऑफिशियल ENCOUNTER बॉम्बे का यही केस था जिसकी कहानी आज मैं सुनाने जा रहा हूँ। तो पहली चीज़ तो ये कि ये शायद बॉम्बे का पहला ENCOUNTER था। दूसरी ये कि कहानी जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं बॉम्बे के पहले underworld don से भी। जब हम लोग don की बात करते हैं तो आजकल ज़्यादातर लोग dawood ibrahim का ही नाम लेते हैं, लेकिन ये कहानी जब शुरू हुई या बॉम्बे में जो don का कल्चर शुरू हुआ, don शब्द एक्चुअली पहली बार कहाँ से आया, तो ये कहानी उस पहले don की भी। बहुत सारे लोग कहते हैं haji mastan पहला don, बहुत सारे लोग कहते हैं करीम लाला, वरदा राजन, dawood ibrahim, लेकिन हकीकत में ये है कि अगर आप पूरी हिस्ट्री को खंगालेंगे अंडरवर्ल्ड की, तो हिंदुस्तान में don शब्द और don जो चीज़ लेकर आया जो शख्स, वो था करीम लाला। करीम लाला शेर खान के नाम से भी मशहूर, आ, पहले शेर खान ही था नाम, बाद में करीम लाला नाम पड़ा। करीम लाला को कहते हैं कि मुंबई का पहला don था, बल्कि हिंदुस्तान का पहला don. जबकि करीम लाला या शेर खान का हिंदुस्तान से कोई लेना देना नहीं था। ये अफ़गानिस्तान में पैदा हुआ शेर खान, और अफ़गानिस्तान में कहते हैं कि एक वहाँ के शाही परिवार में पैदा हुआ, बहुत ही अमीर घराने से पैदा हुआ। लेकिन 1940 के आसपास pakistan के पेशावर होते हुए, चूँकि उस वक्त pakistan था नहीं, हिंदुस्तान एक ही था, तो पेशावर के रास्ते शेर खान मुंबई पहुंचता है कारोबार के लिए और कारोबार करना चाहता है, लेकिन उसकी नज़र ये थी कि वक्त कम वक्त में वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सके। तो करीम लाला हिंदुस्तान आता है और धीरे धीरे वो अपना बिज़नेस शुरू करता है, लेकिन बिज़नेस के आड़ में दरअसल वो स्मगलिंग का काम करता है। डायमंड, गोल्ड, डॉग पे और बाकी दूसरी जगहों से जो समंदर के रास्ते और यहाँ, तो उस वक्त तस्करी सबसे बड़ा धंधा हुआ करता था। तो तस्करी के धंधे में काफ़ी कमाई हुई। इस बीच में फिर उसने उस पैसों से मुंबई में जुए के अड्डे, शराब, ये सारी चीज़ों की भी दुकान खोली, वो भी चल पड़ा। फिर लोगों को उसने पैसे उधार देने शुरू किए। तो धीरे धीरे करीम लाला देखते ही देखते कद बढ़ता गया। इस दौरान में एक दूसरा शख्स था जो मुंबई में ख़ास तौर पे तस्करी में अपना हाथ आजमाना चाह रहा था, और वो था, उसका नाम haji mastan. लेकिन haji mastan को मालूम था कि करीम लाला का सारी तरफ दबदबा है, कब्ज़ा है, और उस वक्त अंडरवर्ल्ड में खून खराबा और लड़ाई बड़ी कम होती थी।
तो haji mastan ने भी सोचा कि लड़ाई झगड़े से अच्छा है कि मिल बैठ के बात करते हैं और दोस्ती करके काम करते हैं। करीम लाला से फिर दोस्ती हो गई और इलाका बढ़ गया कि ये तुम्हारा इलाका, ये हमारा इलाका। इस बीच में एक तीसरा कैरेक्टर भी शामिल होता है जो साउथ से आया था, वरदा राजन। वो भी तस्करी और इन सारी चीज़ों में और शराब और जुए के अड्डे में इन्वॉल्व था। तो वरदा राजन को फिर लगा कि वो भी अकेले या लड़ के कर नहीं सकता, तो उसने भी फिर करीम लाला से हाथ मिलाया। तो फिर अब तीन इलाके बढ़ गए अलग अलग, और उसमें बड़ा उसूल का सारे पाबंद थे कि जो जिनका इलाका है उस इलाके के बाहर वो काम नहीं करेगा। तो बिना खून खराबे के तीन गैंग ने फिर काम करना शुरू किया। लेकिन इन तीनों में करीम लाला हों या फिर haji mastan या फिर वरदा राजन, इनमें जो सबसे बड़ा कद और जिसकी दबदबा सबसे ज़्यादा था वो करीम लाला ही था। तो ये सारी चीज़ें चलती रहीं और करीम लाला का कद लगातार बढ़ता गया। करीम लाला के ऊपर इंस्पायर होकर बहुत सारी फिल्में भी बनी। कहते हैं कि जंजीर में जो प्राण ने शेर खान का रोल किया था वो एक्चुअली कहीं ना कहीं करीम लाला से ही प्रभावित था और करीम लाला को ही उसमें दिखाया गया था। फिल्म इंडस्ट्री में भी बड़ी दोस्ती थी। एक कहानी ये भी है कि एक बार हेलेन के किसी एक अपने ही जानने वाले ने पैसे बहुत सारे मार लिए और वापस नहीं कर रहा था, तो हर तरफ से वो हेलेन परेशान हो गई, मिला नहीं पैसा। तो फिर दिलीप कुमार ने उस वक्त एक ख़त लिखा था करीम लाला के नाम, और करीम लाला के पास वो ख़त लेकर हेलन पहुंची और फिर करीम लाला ने बाकायदा जिस शख्स ने पैसे लेके देने से मना कर रहा था उस तक बात की और फिर वो सारे पैसे हेलन को वापस मिले। तो ये दबदबा था। एक कहानी ये भी है कि किसी घर को कब्जाने के मामले में करीम लाला को कोर्ट से सम्मन आ गया था और उस सम्मन के बाद करीम लाला को कोर्ट में पेश किया गया। तो जब वो अदालत में पहुँचे तो जज महिला थी, तो अदालत में जितने भी लोग बैठे हुए थे वकील, वो तमाम तमाम लोग करीम लाला को देखकर खड़े हो गए। उसके बाद जज साहिबा ने पूछा करीम लाला से कि आप विटनेस बॉक्स में आइए। उसका पहला सवाल ये था कि आपका नाम क्या है। तो कहते हैं करीम लाला ने जज की तरफ देखा, फिर लोगों की तरफ देखा और बोला कि ये काला कोट पहने हुए कौन महिला है, कौन औरत है जो जिसको मेरा नाम नहीं मालूम। तो उस पर बड़े लोग हंसे भी थे। तो ये दबदबा, ये सारी चीज़ें थी। करीम लाला और ये तमाम धंधा सब कुछ ठीक चल रहा था। लेकिन वरदा राजन, करीम लाला और haji mastan के बाद अस्सी के दशक में अचानक एक और अंडरवर्ल्ड जो नया don बनने जा रहा था उसकी एंट्री होती है, और वो था उस वक्त साबिर कास्कर, जो dawood ibrahim का बड़ा भाई था। और ये लोग भी फिर ये सारी स्मगलिंग, तस्करी और बाकी चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन अस्सी के दशक में वक्त बदल चुका था और इससे पहले के जो don आपस में समझौता करके एरिया बांट के काम करते थे, खून खराबे से बचते थे, तो कास्कर और dawood ibrahim ये लोग उस रास्ते पे नहीं थे। इनका ये था कि दूसरे गैंग को उससे आगे निकलना है तो उनसे लड़ कर निकलना है।
बीच में हालांकि haji mastan ने सुलह सफाई कराने की कोशिश की, लेकिन करीम लाला के जो गैंग था वो असल में पठान गैंग के नाम से भी मशहूर था, क्योंकि करीम लाला खुद शेर खान नाम था और खान के बाद पठान पड़ा, तो ये पठान गैंग उसका अपना भाई वाई सारे करीम लाला के थे। और मुंबई में एक तरह से पठान गैंग का ही पूरा राज था करीम लाला की वजह से। लेकिन खून खराबा उतना नहीं था। अस्सी के दशक में जब dawood के भाई साबिर कास, कास्कर की एंट्री होती है, उसके बाद फिर ये आपस में गैंग वॉर शुरू होता है और दू, एक दूसरे के लोगों को मारने लगते हैं। फिर एक वक्त ऐसा आता है जब करीम लाला को लगता है कि शायद ये इस तरह से मानेंगे नहीं। एक बार तो ये भी कहते हैं कि dawood ibrahim को उठवा कर करीम लाला के सामने लाया गया था और करीम लाला ने बहुत पिटाई की थी, ये कहानी है। उसके बाद फिर इनकी दुश्मनी चलती रही। अब पठान गैंग और कास्कर फैमिली, मतलब dawood ibrahim, उस वक्त अस्सी के दशक में dawood ibrahim को don बनना था, बड़ा don बनना था, मुंबई पे राज करना था, तो उसके लिए बहुत कुछ करना था, तो इसलिए अब वो पठान गैंग की आंखों का की किरकिरी बन गया। अब इन दोनों के बीच में दुश्मनी शुरू हो गई। हालांकि इस दुश्मनी को कम करने के लिए haji mastan ने बीच बचाव किया, फिर एक बार समझौता कराया कि एक दूसरे को आप मारोगे नहीं, एक दूसरे के लोगों के हमला नहीं करोगे। कहते हैं कि पठान गैंग ने समझौता तो कर लिया, dawood ने भी कर लिया, लेकिन पठान गैंग अंदर ही अंदर नाखुश था dawood के इस बढ़ते दबदबे से, और इसीलिए वो dawood को सबक सिखाना चाहता था। इसी दौरान में एक चौथे कैरेक्टर की एंट्री होती है। इस कैरेक्टर का नाम था मनोहर अर्जुन सुर्वे। एक लड़का जो महाराष्ट्र के रत्नागिरी में पैदा हुआ, फिर मुंबई आता है, अपने ताऊ और ताई के पास रहता है पढ़ाई लिखाई के लिए। मुंबई के कीर्ति कॉलेज में एडमिशन लेता है। बीए में दाखिला करने के बाद पढ़ने में होशियार, बीए 76% मार्क्स के साथ वो पास करता है। लेकिन उसका जो सौतेला भाई था वो थोड़े क्राइम की दुनिया में दखल रखता था, तो मनोहर अर्जुन सुर्वे अपने उस सौतेले भाई के भी करीब था। फिर कॉलेज के दौरान ही उसने अपना एक गैंग बनाया, छोटी मोटी बदमाशी भी करता था, लेकिन बहुत पढ़ा लिखा, पढ़ने में तेज़, 76% मार्क्स मतलब उस ज़माने में। तो धीरे धीरे फिर वो क्राइम के रास्ते पे चल पड़ता है और एक बार अपने सौतेले भाई के साथ मिलकर उसी इलाके में किसी से लड़ाई हुई थी, एक शख्स की लड़ाई में जान चली जाती है। उसके कत्ल के सिलसिले में मनोहर सुर्वे, उसके भाई और उसके एक दोस्त, इन तीन लोगों को पुलिस पकड़ के कोर्ट ले जाती है। अदालत इनको उम्र कैद की सज़ा सुना देती है। तब उम्र कैद चौदह साल के लिए हुआ करती थी। उम्र कैद के बाद इन तीनों को बॉम्बे के जेल में नहीं रखा जाता, बल्कि पुणे के यरवदा जेल में भेज दिया जाता है। लेकिन वहाँ एक दूसरा और भी कई गैंग थे, उनके साथ मारपीट होती है। जब मारपीट होती है तो फिर जेलर परेशान हो जाता है, फिर उसको वहाँ से निकाल कर रत्नागिरी जेल में भेज दिया जाता है। नौ साल बीत जाते हैं जेल के अंदर रहते रहते। नौ साल के बाद एक दिन मौका मिलता है और मनोहर सुर्वे जेल से भाग जाता है। जेल से भागने के बाद वो सीधे मुंबई पहुंचता है, बॉम्बे तब का। बॉम्बे में अब उसका ये था कि अपना गैंग बनाना है, लेकिन उस वक्त तक अंडरवर्ल्ड में भी थोड़ा सा वो चीज़ें आ गई थी, रिलीजियस लाइन पे गैंग वैंग। तो कोशिश करता है कि वो dawood ibrahim के गैंग में शामिल हो, वहाँ जगह वहाँ जगह नहीं मिलती, पठान गैंग में शामिल हो, वहाँ जगह नहीं मिलती। तो ये छोटी छोटी वारदात करता रहता है और कुछ लोगों को मारता भी है, सरकारी बैंक को लूटता है, ख़जाने को लूटता है, गाड़ियाँ चुराता है <coughs> और अपने दुश्मनों को ठिकाने लगाता है। <coughs> धीरे धीरे मनोहर सुर्वे का थोड़ा नाम होने लगता है और उसके बाद उसका नाम बदल कर अब मन्या सुर्वे हो जाता है, क्योंकि उसके दोस्त उसको मनिया के नाम से बुलाते थे। तो मन्या सुर्वे की जब ये किस्से कि एक बहुत ही नया लड़का आया है जो बड़ा डेयरिंग है, पठान गैंग तक पहुंचती है इसकी कहानी। पठान गैंग dawood ibrahim और उसके भाई से उस वक्त तक समझौता तो कर चुकी थी, लेकिन पठान गैंग किसी तरह से सबक सिखाना चाहती थी और इसीलिए उसने अब सोचा कि चूँकि haji mastan के साथ बात हो चुकी है, समझौता हो चुका है, तो ऐसा करते हैं कि कोई किसी एक नए लड़के को ये काम दिया जाए जो dawood के बड़े भाई को ठिकाने लगा सके। मन्या सुर्वे से मुलाकात होती है तय पठान बंधुओं की, और इसी के बाद मन्या सुर्वे को ये काम दिया जाता है कि तुम ये काम करोगे, dawood के भाई को जो साबिर कास्कर उसको मारोगे। मन्या सुर्वे को एक मौका चाहिए था अंडरवर्ल्ड में अपनी जगह बनाने के लिए, मुंबई में नाम के लिए, वो फ़ौरन तैयार हो जाता है। इसी के बाद ग्यारह जनवरी, बारह फरवरी उन्नीस सौ इक्यासी, ट्वेल्थ फेब नाइनटीन एटी वन, ये काम ले चुका था। मुंबई के सिद्धिविनायक मंदिर के पास अक्सर रात को आ, dawood का भाई साबिर कास्कर पहुंचा करता था। जब वो वापस अपने घर जाया करता था लेट, तो उसी पेट्रोल पंप पे कभी-कभी पेट्रोल भी भराया करता था। ये चीज़ें रेकी के दौरान पता चल गई थी। मन्या सुर्वे अपने लड़कों को लेकर पहुंचता है। बारह फरवरी उन्नीस सौ इक्यासी की रात उस पेट्रोल पंप पे जो सिद्धिविनायक मंदिर के करीब था, ये लोग दो गाड़ियों में इंतज़ार करते रहते हैं। अचानक साबिर कास्कर की वहाँ गाड़ी आती है, dawood के भाई की गाड़ी में ये उसको देखते हैं, देखते ही उसके बाद ये दोनों तरफ से घेर लेते हैं और मन्या सुर्वे जो है अंधाधुंध गोलियां चलाना शुरू कर देता है। dawood के बड़े भाई की मौके पर ही मौत हो जाती है। उसके बाद वो लोग यहाँ से भाग जाते हैं।
इस कत्ल की खबर अगले दिन सारे अखबारों में और उसके बाद हर तरफ अंडरवर्ल्ड में भी चर्चा का विषय है। dawood के बड़े भाई का कत्ल। जाहिर सी बात है, पहला शक पठान गैंग पे था। पठान गैंग भी थोड़ा घबराता है, लेकिन फिर धीरे धीरे पता चलता है कि ये काम मन्या सुर्वे नाम के एक नए गैंगस्टर ने किया है। अब यहाँ से मन्या सुर्वे और dawood ibrahim की दुश्मनी शुरू होती है। लेकिन मन्या सुर्वे इसके बाद उसका कद बहुत बढ़ गया और धीरे धीरे वो बहुत सारे फिर क्राइम करने लगा। इवन उसने पुलिस वालों पर भी हमला किया और उसने अपना गैंग बनाया और इस गैंग ने पठान गैंग और एक तरह से dawood ibrahim गैंग, इनको भी उस वक्त पीछे छोड़ना शुरू कर दिया। अब इसको लेके इन दोनों गैंग में भी बेचैनी हो गई कि एक नया आया है और जिसकी वजह से हमारी ज़मीन खिसकती जा रही है। और मन्या सुर्वे का क्राइम लगातार बढ़ता जा रहा था। यहाँ तक कि बॉम्बे पुलिस भी उस वक्त परेशान हो गई। पहले ही वो 80 से लेकर चौरासी तक पठान, बल्कि चौरासी नहीं 80 और इक्यासी के दौरान में पठान गैंग और dawood ibrahim गैंग के बीच में होने वाले खून खराबे से मुंबई पुलिस परेशान थी। दोनों को वार्निंग भी दिया गया। अब उधर मन्या सुर्वे भी एंट्री ले लेता है, तो बॉम्बे पुलिस के लिए अब तीन तरफ से परेशानी थी। और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए बॉम्बे पुलिस ने फिर ये फैसला किया था कि अब बहुत हुआ, इस गैंग को रोकने के लिए कुछ कड़े कदम उठाए जाएंगे। उन्होंने बाकायदा इन गैंग को सब सबको मैसेज भी भिजवाया गया। और फिर हुआ कि पहला जो इसको रोका जाए वो है मन्या सुर्वे। तो मन्या सुर्वे को ठिकाने लगाने के लिए एक स्पेशल टीम बनाई गई और इस टीम को लीड किया था इसाक बागवान करके एक वहाँ पे इस, उस वक्त अफसर थे क्राइम ब्रांच में। और ये हुआ कि हल यही है कि इसका ENCOUNTER किया जाए। इसके बाद धीरे धीरे करके मन्या सुर्वे के एक एक लोगों को जो उसके गैंग के थे पकड़ा गया, उठाया गया, कुछ को मारा गया, लेकिन मन्या सुर्वे का सुराग नहीं मिल रहा था। वो लगातार अपने जैसे जैसे साथी पकड़े जाते वो अपना जगह बदलता जाता। बीच में वो मुंबई छोड़कर भाग गया, फिर वापस आया, फिर अलग अलग ठिकानों पे जगहों पे रहने लगा। और ख़तरनाक इतना था कि अगर वो उसे पता चल जाता कि कोई हमला कर रहा है या पुलिस वाले हैं तो वो गोली चलाने से भी नहीं हिचकता। तो उसके इस ख़तरनाक होने के इस सबूत को देखते हुए पुलिस भी बड़ी एहतियात के साथ उसका पीछा कर रही थी, सुराग ढूंढ रही थी। लेकिन लगभग dawood ibrahim के बड़े भाई के कत्ल को एक साल बीत गए। मन्या सुर्वे के गैंग के ज़्यादातर लोग पकड़े गए, मन्या सुर्वे का सुराग नहीं मिल रहा था। इसी बीच में तारीख आती है एक 82, 11 जनवरी 1982।
बड़े भाई की मौत के बाद dawood ibrahim का अब एक ही मकसद था और वो ये था कि अपने बड़े भाई की मौत का बदला लेना, और उसे पुख्ता सबूत मिल चुका था कि ये काम मन्या सुर्वे ने किया है। काम कराया पठान गैंग ने। तो पठान गैंग के बहुत सारे लोगों के साथ dawood ibrahim की मुठभेड़ हुई। कहते हैं दर्जन से ज़्यादा लोग मारे गए। एक एक करके dawood उन सबको निपटाता गया। जिन जिन लोगों को भी उसे शक था कि उसके बड़े भाई की मौत में ये लोग शामिल थे, उन सबको एक एक करके वो मारता गया। लेकिन असली कातिल जिसने गोली चलाई थी वो मन्या सुर्वे था और वो dawood के हाथ नहीं लग रहा था, यहाँ तक कि बॉम्बे पुलिस के हाथ नहीं लग रहा था। यहाँ ये भी कहते हैं कि उस वक्त dawood ibrahim के बॉम्बे पुलिस से रिश्ते बड़े अच्छे थे, इसलिए कि पठान गैंग का जो है वो बढ़ रहा था दबदबा, और बॉम्बे पुलिस पठान गैंग के दबदबे को कम करना चाहती थी। अब यहाँ पे भी खेल होता है सब। अब कम करने के लिए उसे चाहिए था एक कोई दूसरा मोहरा, तो लगा कि dawood गैंग अभी नई है, उठेगी, तो पठान गैंग को नीचे लाने के लिए dawood गैंग ही बेहतर है। तो बॉम्बे पुलिस ने कहते हैं कि dawood गैंग को थोड़ा सा प्रमोट करना शुरू किया पठान गैंग को ख़त्म करने के लिए। यहीं पे बॉम्बे पुलिस ने गलती भी की, क्योंकि पठान गैंग तो उसके बाद धीरे धीरे ख़त्म हो गया, लेकिन उससे बड़ा सरदर्द बन गया dawood ibrahim जिसने 93 किया, लेकिन उस वक्त तक यह एहसास नहीं था बॉम्बे पुलिस को। तो पठान गैंग और dawood गैंग में लड़ाई चल रही थी। बॉम्बे पुलिस ने पठान गैंग के ख़ात्मे के लिए dawood को थोड़ा सपोर्ट किया। अब इस दौरान में dawood की चूँकि मुंबई पुलिस में अच्छी दोस्ती थी, उसको किसी भी कीमत पे मन्या सुर्वे चाहिए था और सारे लोग लगे हुए थे। इसी दौरान dawood के ही एक ख़ास गुर्गे ने 11 जनवरी 1982 को बॉम्बे पुलिस के उस टीम को इन्फॉर्मेशन दी, जिस टीम को मन्या सुर्वे का ENCOUNTER करने के लिए कहा गया था, और उसे कहा कि आज मन्या सुर्वे जो है दोपहर को करीब 1:30 बजे के आसपास आ, wadala एरिया में अंबेडकर कॉलेज जंक्शन के पास आएगा और टैक्सी से आएगा। खबर उसकी एकदम पुख्ता थी। और वो वहाँ पे एक ब्यूटी पार्लर है, <coughs> उस पार्लर में अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने आ रहा। उस ब्यूटी पार्लर से उसको अपनी गर्लफ्रेंड को पिक करना और फिर वो दोनों कहीं चले जाएंगे। मन्या सुर्वे के बारे में जब पुलिस ने तफ्तीश की थी तब ये पता चला था कि उसकी एक गर्लफ्रेंड है, लेकिन वो गर्लफ्रेंड कौन है ये नहीं मालूम था तब तक, ताकि उसके ज़रिए मन्या तक पहुंचा जाए। और मन्या ने भी इस बात का पूरा ख्याल रखा था, लेकिन उस मुखबिर को ये सारी चीज़ें मालूम थी। तो 11 जनवरी 1982 को उस मुखबिर ने पुख्ता जानकारी दी कि आज ये wadala इलाके में अंबेडकर कॉलेज जंक्शन के पास टैक्सी से आएगा, 1:30 से 2 के बीच में आएगा और अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर जाएगा। खबर सुनते ही पूरी क्राइम ब्रांच की टीम जो है तीन टीमों में, जिसमें 18 लोग शामिल थे, 18 अफसर, हथियार से लैस होकर अंबेडकर कॉलेज जंक्शन के चारों तरफ फैल जाते हैं और वक्त का इंतज़ार करते हैं। ठीक करीब डेढ़ बजे के आसपास एक टैक्सी से मन्या सुर्वे उतरता है, चूँकि उसकी तस्वीर और ऑलरेडी वो जेल में रहा था, कोर्ट में पेशी हुई, पुलिस ने गिरफ्तार किया था, तो मन्या सुर्वे को देख के ही पहचान जाते हैं। लेकिन तब तक मन्या सुर्वे भी इन सादी वर्दी में मौजूद पुलिस वालों को देखकर समझ जाता है कि ये पुलिस वाले हैं और उसी के लिए आए। <coughs> कहते हैं इसी के बाद वो फटाक सा अपना रिवॉल्वर निकालता है, लेकिन इससे पहले कि वो गोली चलाता, इसाक और उनके एक साथी पहले से जो तैयार थे वो सीधे मन्या सुर्वे का निशाना लेते हैं और गोली दाग देते हैं। पांच गोली उसके सीने पे मारी जाती है, एक गोली उसके गर्दन पे लगी थी। मन्या सुर्वे वहीं पे ढेर हो जाता है। उसके बाद उसे उठाते हैं, लेकिन वो तब तक मरा नहीं था। फिर उसको पुलिस की गाड़ी में डाला जाता है और वहाँ से एक सवाई या कोई एक हॉस्पिटल है जो मुश्किल से 10 से 12 मिनट की दूरी पे है, तो उसको 10 से 12 मिनट में उस हॉस्पिटल में पहुंच जाना चाहिए था। लेकिन गाड़ी में डालने के बाद और गाड़ी वहाँ से जब चली, 30 मिनट तक वो गाड़ी हॉस्पिटल नहीं पहुंचती है, बल्कि वो गाड़ी बहुत ही स्लो और सड़क पे ही घूमती रहती है। और कहते हैं इसके पीछे यही वजह थी कि मन्या सुर्वे की तब सांसें चल रही थी इतनी गोली खाने के बाद भी, और पुलिस की टीम नहीं चाहती थी कि मन्या सुर्वे जब हॉस्पिटल में पहुंचे तो वो ज़िंदा हो और डॉक्टर उसका इलाज करें और वो ठीक हो जाए। तो पुलिस चाहती थी कि जब ये आखिरी सांस ले चुका हो तब इसको हॉस्पिटल ले जाएंगे, और इसीलिए जो 10-12 मिनट का सफ़र था, जो 10-12 मिनट की दूरी पे हॉस्पिटल था, वहाँ तक पहुँचने में पुलिस को उस वक्त 30 मिनट लगे। जबकि ऐसे सिचुएशन में जहाँ पे किसी की जान को ख़तरा है और बुरी तरह गंभीर से रूप से घायल है, ज़ख्मी है, तो गाड़ी की स्पीड अपने आप तेज़ हो जाती है, जैसे एम्बुलेंस जिस तरीके से भागती है। लेकिन यहाँ पे उल्टा था, तो उसकी वजह यही थी, कहा जाता है कि ये श्योर करना था कि इस ENCOUNTER में मन्या सुर्वे बचना नहीं चाहिए। तो वही हुआ, जब वो हॉस्पिटल पहुंचा तब तक मन्या सुर्वे की मौत हो चुकी थी। इसके बाद इस मन्या सुर्वे की मौत अगले दिन सारी तरफ सुर्खियों में थी, और इस मौत से सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ dawood ibrahim को, क्योंकि dawood ibrahim को मन्या सुर्वे से एक वक्त में ख़तरा हो गया था कि ये जिस तेज़ी से बढ़ रहा है तो शायद ये उसके गैंग को भी पीछे छोड़ दे। दूसरी चीज़ जो सामने आई बाद में वो ये कि मन्या सुर्वे के इस ENCOUNTER के लिए dawood ibrahim ने भी पुलिस की मदद की, और जो मुखबिर जिसने खबर दी थी पुलिस को वो dawood का ही आदमी था, और dawood ने ही ये मैसेज पुलिस तक पहुंचाया, और dawood के कहने पे ही पुलिस मन्या सुर्वे का ENCOUNTER करने के लिए तैयार बैठी थी। तो 11 फरवरी 1982 को मन्या सुर्वे का ENCOUNTER हुआ। उसकी मौत के बाद फिर <clears throat> 1982 में dawood का एक तरह से अपने बड़े भाई की मौत का बदला पूरा हुआ।
मन्या सुर्वे के बाद अब मुंबई में, मुंबई की सड़कों पर खून खराबे का दौर बहुत तेज़ी से बढ़ गया अब, क्योंकि अब एक मन्या सुर्वे हट चुका था, अब सिर्फ बचा जो पठान गैंग और dawood. और यहीं से कहते हैं कि dawood का उत्थान शुरू हुआ। dawood ने एक एक कर पठान गैंग के लोगों को निशाना बनाना शुरू किया। haji mastan बीच में आया, लेकिन फिर haji mastan की भी बात नहीं सुनी और तब तक haji mastan भी इन चीज़ों से किनारे होकर एक तरह से राजनीति और बाकी चीज़ों में जाने का रास्ता था। करीम लाला जो इस पूरे पठान गैंग के मुखिया थे, उम्र हो गई थी लगभग उस वक्त सत्तर बहत्तर के आसपास, तो वो भी धीरे धीरे बाकी उसके भाई और वो सारे गैंग चला रहे थे। लेकिन अपने भाई का बदला लेने के लिए करीम लाला के सगे छोटे भाई को भी dawood ibrahim ने मार डाला और इसी के बाद पठान गैंग से उसकी दुश्मनी और तेज़ हुई, जिसके बाद दोनों तरफ के बहुत सारे लोग मारे गए। हर दिन मुंबई की सड़कों पर ENCOUNTER होता था दोनों गैंग के बीच, पुलिस भी परेशान थी और ये सिलसिला चलता रहा लगभग पचासी छियासी तक। उसके बाद धीरे धीरे पठान गैंग पूरी, पूरी तरह से लगभग ख़त्म हो गई। 2002 में करीम लाला करीब नब्बे या इक्यानवे साल की उम्र में करीम लाला की मौत हुई, मतलब वो नब्बे साल तक जिया और उससे पहले करीब पठान गैंग लगभग ख़त्म हो चुका था और सिर्फ मुंबई में एक ही गैंग बचा था और वो था dawood ibrahim। नब्बे तक dawood ibrahim का राज चला, लेकिन तिरानवे मुंबई सीरियल ब्लास्ट से जस्ट पहले dawood ने मुंबई छोड़ दिया क्योंकि उसे मालूम था अब क्या होने जा रहा है। और तब से dawood आज तक हिंदुस्तान के कानून को उसको तलाश है, वो मिला नहीं है। लेकिन ये कहानी थी बॉम्बे के, बल्कि कहें कि हिंदुस्तान के पहले ENCOUNTER की और उस पहले ENCOUNTER से जुड़े हुए पहले don की, जिसने बॉम्बे में don के शब्द को मशहूर किया, करीम लाला और इन चार गैंग की। तो इस ENCOUNTER के पीछे भी एक गैंगस्टर, एक don का हाथ था, एक don का ENCOUNTER करवाने में वो था dawood ibrahim, जिसने ENCOUNTER कराया, ENCOUNTER किया पुलिस ने। और उसके बाद तो खैर बॉम्बे में ENCOUNTER का एक तरह से एक चलन, एक फैशन ही शुरू हो गया। बहुत सारे ENCOUNTER हुए, एक एक ही पुलिस अफसर ऐसे हैं जिनके नाम पे पचास पचास साठ ENCOUNTER हुए। उनमें से एक दया नायक, आप सभी नाम से वाकिफ़ होंगे। दया नायक से मैं कई बार मेरी मुलाकात हुई, हमने घंटों बैठ के बात भी की, होटल में भी बात की। जब मुंबई में ट्रेन में सीरियल ब्लास्ट हुआ था तब दया नायक उस वक्त पुलिस से बर्खास्त चल रहे थे और उन्हें जब मैं बॉम्बे से लाइव कर रहा था तो उनको पता चला कि मैं बॉम्बे में हूँ, तो फिर फ़ोन आया। फिर वो सुबह सुबह छः बजे होटल पहुँच गए और हम छः बजे से लेकर नौ दस बजे तक सारी इन्हीं ENCOUNTER और ये सारी चीज़ों पे बात कर रहे थे। तो दया नायक से बात करने का एक अलग एक्सपीरियंस था कि कैसे एक जो ENCOUNTER स्पेशलिस्ट होता है उसके दिमाग में क्या चलता है, कैसे हालांकि दया नायक के ऊपर बहुत सारे इल्ज़ाम लगे कि अंडरवर्ल्ड से दोस्ती है, dawood से दोस्ती है, dawood के इशारे पे ENCOUNTER करता है, बहुत सारी चीज़ें थी। लेकिन बाद में कोर्ट ने फिर खैर बरी भी किया इन इल्ज़ामों से।
लेकिन उसके बाद मुंबई में ये मन्या सुर्वे के मौत के बाद, मन्या सुर्वे के ENCOUNTER के बाद बॉम्बे में जो ENCOUNTER का एक चलन शुरू हुआ, एक दौर ऐसा था कि बड़े से बड़े क्रिमिनल भी घबराने लगे, क्योंकि एक पूरी टीम ही, एक स्पेशलिस्ट टीम बना दी गई थी जो सिर्फ ENCOUNTER करती थी। और धीरे धीरे खैर फिर मुंबई की सड़कों से खून खराबा, गैंग वॉर, ये सारी चीज़ें ख़त्म हुई। और अब तो ज़माना बदल गया है, अब, अब गैंगस्टर और क्रिमिनल भी अब चाकू और तमंचा लेके सड़क पर नहीं घूमते हैं, वो दूसरे तरीके से क्राइम करते हैं। तो ये थी कहानी बॉम्बे के पहले ENCOUNTER की, मन्या सुर्वे की। उम्मीद आप सब अच्छे होंगे। अब आपसे मुलाकात होगी मेरी मंडे को लाइव कहानी में। तो हैप्पी संडे, अच्छे से संडे आप लोग एंजॉय कीजिए और थैंक यू वेरी मच।